हेलो बच्चों, मैं सुनीता बैरवा। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 5 यानी कि class 5 का पहला पाठ hindi का, जिसका नाम है hum bhaarat ke bharat। बच्चों, इस कविता में बताया गया है कि भारत देश बहुत ही सर्वश्रेष्ठ देशों में एक माना जाता है और दुनिया में सबसे श्रेष्ठ है, और क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रतापी राजा या बहुत ही अच्छे राजा पैदा हुए हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी बड़े बड़े युद्धों को भी जीता है और कठिनाइयों का डटकर सामना किया है। तो बच्चे, उनके प्रताप को दर्शाते हुए भारत को श्रेष्ठ बताया गया है। और हमारी भारत की जन्मभूमि पर जिस पे हमने जन्म लिया है, इस धरती पर जन्म लेना बहुत ही गौरव की बात बताई गई है। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं हमारा पाठ पढ़ना। हमारे पाठ का नाम है hum bhaarat ke bharat। hum bhaarat ke bharat खेलते शेरों की संतान से। इसमें बच्चों ये बताया जा रहा है, कवि ये कहना चाहता है कि hum bhaarat ke bharat यानी कि हम भारतवासी शेरों की भी संतान से खेल सकते हैं, यानी कि हम भारतवासी, भारत के लोग शेरों की संतान से खेल खेलते हैं, खेले हैं। ये भरत यहाँ पे बच्चों सम्राट दुष्यंत के पुत्र भरत के लिए लिया गया है क्योंकि वो शेरों के बच्चों के साथ खेलते थे। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। मतलब कवि ये कहना चाहता है कि हमारे देश के जितना सर्वश्रेष्ठ देश दुनिया में और कोई है ही नहीं, हमारा देश सभी देशों पे देशों से बढ़कर है। इस मिट्टी में पैदा होना बड़े गर्व की बात है। बच्चों, कवि ये कहना चाहता है कि हमारा मतलब हमारी भारत की जन्मभूमि पर या इस धरती पर पैदा होना बहुत ही गर्व यानी कि गौरव की बात है। साहस और वीरता अपने पुरखों की सौगात है। मतलब बच्चों, कवि ये कहना चाहता है साहस यानी कि हिम्मत, वीरता यानी कि बल, वीरता बलिदान हमारे पुरखों की सौगात है। मतलब हमारे जो पूर्वज है उनका उपहार है, ये उनका गिफ्ट है कि तुम हमेशा हमारे पुरखों से चली आ रही है कि हमारे जो पूर्वज थे बहुत ही हिम्मत वाले हिम्मत वाले थे और बलिदानी थे। जैसा बच्चों हमने ऊपर वाले पैराग्राफ में पढ़ा है उसी तरह हम इस चित्र के द्वारा भी समझ सकते हैं। बच्चों, ये राजा दुष्यंत यानी कि सम्राट दुष्यंत के पुत्र भरत थे जो शेरों के बच्चों के साथ देखो खेल रहे हैं। तो ये कवि कहना चाहता है कि हमारे देश में इस तरीके के वीर बालक भी पैदा हुए हैं जो शेरों के बच्चों के साथ, यानी कि शेर के बच्चों को बहुत खतरनाक माना जाता है और बहुत ही बलशाली माना जाता है, लेकिन हमारे भारत के जो बालक है वो शेरों के साथ खेल सकते हैं, मतलब वो बहुत वीर है। बड़ी बड़ी ज्वालाओं से कम नहीं यहाँ चिंगारियाँ, यानी कवि ये कहना चाहते हैं कि बड़ी बड़ी आग, उनसे भी बड़ी बड़ी ज्वालाओं की लपटों से भी हमारे यहाँ की चिंगारियाँ कम नहीं है, मतलब कि वो बड़ी बड़ी ज्वालाओं का भी सामना कर सकते हैं। इसका अर्थ है कि यहाँ पे बड़े बड़े युद्धों को हमारे एक राजा ने बहुत ही, जो बहुत बलशाली थे, उन्होंने बहुत हिम्मत दिखाकर उनको हराया है। मतलब बहुत बहुत बड़ी बड़ी ज्वालाओं का सामना हमारी छोटी छोटी चिंगारियों ने किया है।
कांटे पहले फूल बाद में देती है फुलवारियाँ। बच्चों, कवि ये कहना चाहता है कि हमारे देश में यानी कि भारत देश में कांटे पहले यानी कि जो फूल के पौधे हम लगाते हैं वो कांटे पहले देते हैं ताकि वो फूलों की रक्षा कर सके और फूल बाद में आते हैं। तो कांटे पहले फूल बाद में देती है फुलवारियाँ। जैसे कि बच्चों गुलाब का पौधा होता है, हम उसे लगाते हैं तो उसमें फूल गुलाब का बाद में आता है, लेकिन उसको बचाने के लिए कांटे पहले ही आ जाते हैं। कभी दहकते कभी महकते जीते मरते शान से। बच्चों, कवि ये कहना चाहते हैं कि हमारे जो प्रतापी लोग पैदा हुए हैं, हमारे जो पूर्वज रहे हैं, वो कभी दहकते यानी कि वो बहुत ही बड़ी बड़ी मुश्किलों का सामना करते थे, बहुत ही बहुत हिम्मत दिखाते थे और कभी महकते दुख में भी वो कभी अपना अपना हिम्मत नहीं हारते थे, वो बहुत साहस से या वीरता से उनका सामना करते थे। और जीते मरते शान से, मतलब वो किसी के सामने झुकना पसंद नहीं करते थे, हमेशा साहस और वीरता दिखाते हुए सभी मुश्किलों का और समस्याओं का, बड़ी बड़ी समस्याओं का सामना और युद्धों का सामना करते थे। कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। बच्चों, इन पंक्तियों की सहायता से कवि ये बताना चाहता है कि हमारा जो भारत देश है उसके जैसा उसका सर्वश्रेष्ठ और श्रेष्ठ कोई भी देश दुनिया में नहीं है, मतलब भारत ही बहुत ही श्रेष्ठ देश है। कूद समर में आगे आए जब भी हम ललकार ने, उंगली दांतों तले दबाई अचरज से संसार ने। मतलब बच्चों, कवि ये बताना चाहता है कि जैसे ही हमें किसी ने ललकारा है या हमारे देश के राजाओं को किसी ने ललकारा है तो वो आगे से मतलब अपने आप आगे आए हैं, वो पीछे किसी से डरकर नहीं भागे हैं। उंगली दांतों तले दबाई अचरज से संसार ने। और जैसे ही उनके प्रताप और वीरता या साहस को दुनिया वालों ने देखा है तो अचरज यानी आश्चर्य से वो आश्चर्यचकित रह गए और उंगली दांतों तले दबाई यानी कि वो बहुत ज़्यादा चौंक गए उनकी वीरता, साहस और हिम्मत को देखकर। सदियों से बनते आए हैं हम पन्ने इतिहास के, त्याग और बलिदान हमारे व्रत है बारह मास के। मतलब बच्चों, कवि ये कहना चाहता है कि सदियों से बनते आए हैं, मतलब ये आज का, ये आज की बात नहीं है, आज हमारे राजाओं ने ऐसा नहीं किया है। हमारे जो पन्ने इतिहास के, मतलब जो हमारे पूर्वज और राजा हुए हैं, वो हमेशा से एक नया नया हिम्मत और साहस से भरा इतिहास लिखते आए हैं। त्याग और बलिदान हमारे व्रत हैं बारह मास के। मतलब हमारे राजाओं ने बहुत बड़े बड़े त्याग किए हैं, बलिदान दिए हैं लोगों के लिए, और ये हमारे बारह मास के, मतलब हमारा हमेशा से चलता ही आ रहा है ये बलिदान देने की प्रथा जो हमारे राजा हमेशा से करते आए हैं, यानी कि हमारे जो पूर्वज करते आए हैं। जब भी निकला हीरा निकला यहाँ किसी भी खान से, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। मतलब बच्चों, कवि ये बताना चाहता है कि हमारे देश में जब भी कोई राजा बना है और जितने जो राजाएं हों वो हीरे के समान हैं, वो हीरे की तरह श्रेष्ठ चमकदार हैं। जिस तरह हीरे का कोई मूल्य नहीं लगाया जा सकता, कई बार वो बहुत अमूल्य साबित होते हैं। उसी तरीके से हमारे जो राजा हैं देश के, उनकी वीरता का किसी से भी तुलना नहीं की जा सकती, वो बहुत ही श्रेष्ठ पैदा हुए हैं। तो बच्चों, इन पंक्तियों की सहायता से कवि ये बता रहे हैं कि हमारे जो राजाओं को जब भी किसी ने ललकारा है या दूसरे देश ने कभी ललकारा है, युद्ध किया है, तो वो कभी भी पीछे नहीं हटे हैं। वो कूद कर मतलब आगे से अपने युद्ध करने के लिए आए हैं। और लोगों ने जैसे ही उनकी साहस, वीरता, हिम्मत और उनके कारनामों को देखा है तो अब वो लोग आश्चर्यचकित रह गए पूरा देश और उंगली दांतों तले दबा ली, मतलब वो बिल्कुल चौंक गए देखकर कि इतना सा सामान्य इंसान बिना हथियारों के भी इतने बड़े बड़े युद्ध जीत सकता है। सदियों से बनते आए हैं, मतलब वो ये बताना चाहता है कवि कि ये आज किसी ने नहीं किया है, ये हमारे पूर्वजों के ज़माने से चलता आ रहा है। हमारे भारत देश में इतने अच्छे अच्छे और श्रेष्ठ श्रेष्ठ राजा पैदा हुए हैं जिन्होंने कई बार हारते हारते युद्धों को भी जीता है। कभी कहीं जब भी निकला हीरा निकला, मतलब कवि ये कहना चाहता है कि कोई एक या दो राजा की बात नहीं है, हमारे देश में बहुत सारे इतने राजा हैं जिन्होंने बहुत सारे बलिदान त्याग दिए हैं और अपनी प्रजा को हमेशा सबसे बचा के रखा है और प्रजा का भला किया है। यह धरती जो माँ है अपनी, हमें जान से प्यारी है, हर बालक के जिम्मे इसकी चौकस पहरेदारी है। बच्चों, यहाँ पे धरती को भारत माँ यानी कि माता के रूप में बताया गया है। कवि ये मानता है कि हमारी जो जन्मभूमि है वो हमारी माँ के समान है और हमें ये जान से भी ज़्यादा प्यारी है, मतलब हम इसकी रक्षा के लिए, इसे बचाने के लिए हम हमारी जान भी दे सकते हैं। कवि ये बताना चाहता है कि हमारे राजाओं ने अपनी जन्मभूमि यानी कि हमारी भारत देश की धरती को बचाने के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं और कई प्रतापी राजाओं ने अपनी जान दी है। हर बालक के जिम्मे इसकी चौकस पहरेदारी है, मतलब किसी एक राजा के एक राजा के ऊपर उसकी जिम्मेदारी नहीं है धरती माता को या हमारे भारत देश को बचाने की, मतलब हर बालक के जो हमारे देश में जन्मा है उस हर बालक के जिम्मे इसकी चौकस पहरेदारी है, मतलब उसको बचाने की जिम्मेदारी और उसकी रक्षा करने की जिम्मेदारी हर बालक की है। बोलो मेहनत खूब करेंगे, कठिन परीक्षा आई है, माँ का दूध पिया जो है सौगंध सौगंध उसी की खाई है। मतलब कवि ये बताना चाहता है और आप सब लोगों को शिक्षा देना चाहता है कि हम खूब मेहनत करेंगे, हम क्योंकि हमारी कठिन परीक्षा है ये हमारे देश को बचाने के लिए। माँ का दूध पिया जो है सौगंध उसी की खाई है, मतलब हमने हमारी माँ का दूध जो पिया है उसकी कसम हमने खाई है कि हम हमारे देश की हमेशा रक्षा करेंगे, उस उसको किसी को हानि पहुंचाने नहीं देंगे, जो भी हमारे सामने आएगा उसे हानि पहुंचाएगा, हम उस, हम उसका सामना करेंगे या उसके सामने खड़े रहेंगे, हम डर कर नहीं भागेंगे।
इसी उम्र में परिचय पाले हम श्रम से बलिदान का, कोई देश नहीं दुनिया में बढ़कर हिंदुस्तान से। बच्चों, कवि ये कहना चाहता है, ये बताना चाहता है कि हम इसी उम्र में, यानी हम इसी बाल्य अवस्था में, इसी बचपन में इन सब चीज़ों से जो हमारे पूर्वजों ने हमें, पूर्वजों ने किया था हमारे लिए, जो श्रम मतलब जो परिश्रम, जो मेहनत की थी उन्होंने और जो बलिदान दिए थे, हम उनकी रक्षा करें, उन्हें हम व्यर्थ ना जाने दें। और जिस तरीके से हमारे पूर्वजों ने हमारे देश की रक्षा की है, हम भी उससे परिचय पालें, मतलब हम उसी उसी उसे जान ले कि हमने, हमारे पूर्वजों ने हमारे लिए क्या किया है और उसकी रक्षा करें। आगे कवि ने कहा है कि हमारे देश से बढ़कर कोई श्रेष्ठ देश नहीं है, अर्थात हमारा देश सर्वश्रेष्ठ है और ऐसा कोई भी देश दुनिया में नहीं है। तो बच्चों, हमने इस कविता में पढ़ा और हमें इससे क्या सीखने को मिला? इस कविता में कवि ये बताना चाहता है कि हमारा जो भारत देश है, जिस जिसमें हम पैदा हुए हैं या जो हमारी जन्मभूमि है, वो सबसे श्रेष्ठ है, दुनिया में उसके जैसा कोई भी नहीं है। और कवि ये बताना चाहता है कि हमारे पूर्वज जो राजा, वो हमारे देश की हमेशा त्याग, बलिदान और से देकर रक्षा करते आए हैं। कई त्याग उन्होंने किए हैं और कई बड़ी बड़ी मुसीबतों का सामना वो करते आए हैं। बिना बिना डरे उन्होंने हिम्मत दिखाई है और बड़े बड़े युद्धों में हार हारते हुए भी उन्होंने जीता है। कई युद्धों को हारते हारते आखिरकार में उन्होंने जीत लिया है। तो बच्चों, हमें इससे शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा अपने देश के हित में रहना चाहिए और हमेशा अच्छे अच्छे काम करने चाहिए और हमारे देश के जो राजाओं की तरह प्रतापी और मेहनती परिश्रमी बनना चाहिए। चलिए बच्चों, अब हम इसके शब्दार्थ करते हैं। अभ्यास कार्य, शब्द अर्थ, संतान। बच्चों, संतान का अर्थ होता है औलाद या संतति। सौगात यानी कि भेंट या उपहार। पुरखों यानी कि पूर्वजों, जो हमारे पहले के पूर्वज रह चुके हैं। दहकना, दुखी होना, तपना और धधकना। समर यानी कि बच्चों युद्ध। अचरज यानी आश्चर्य। व्रत यानी संकल्प। नियम, उपवास। चौकस पहरेदारी पहरेदारी यानी सावधानी के साथ रखवाली करना। बच्चों, अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। नीचे लिखे शब्दों को एक वचन में लिखे। मतलब बच्चों, ये बहुवचन में लिखे हैं। बहुवचन का अर्थ होता है एक से अधिक और एक वचन का अर्थ होता है जो एक चीज होती है उसे एक वचन, और बहुवचन यानी कि बहुत सारी चीजें। तो चिंगारियाँ यानी कि बहुत सारी चिंगारियाँ हैं और चिंगारी यानी कि एक चिंगारी। बच्चों, बहुवचन में हमेशा ये ई होती है, वो छोटी आती है और बड़ी, और यहाँ पे एक वचन में वो बड़ी ई बन जाती है। उसी तरीके से फुलवारियाँ और फुलवारी, बच्चों इसमें भी हम देख सकते हैं कि जो रैसे रास्ता है उस पर बड़ी ई बन गई है। क्यारियाँ तो बच्चों बन गए क्यारी।
सवारियाँ तो बच्चों क्या बन गई? सवारी। उसी तरीके से बिवाइया तो क्या बन गई? बिवाई। आगे देखते हैं बच्चों, दवाइया तो वो क्या बन गई? दवाई। जैसे कि बच्चों यहाँ पे छोटी ई है और यहाँ पे वो बड़ी हो गई है। मिठाइयाँ यानी कि मिठाई, तैयारियाँ और तैयारी, सलाइयाँ और सलाई, चटाइयाँ और चटाई। बच्चों बहुवचन में देखो यहाँ पे दवाइयाँ यानी कि बहुत सारी दवाइयाँ हैं और यहाँ पे दवाई यानी कि एक दवाई, मिठाइयाँ यानी कि बहुत सारी मिठाइयाँ, यहाँ पे मिठाई यानी कि कोई एक मिठाई, तैयारियाँ यानी कि बहुत सारी तैयारियाँ और यहाँ पे तैयारी यानी कि एक तैयारी। अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं। तो बच्चों हमने एक वचन और बहुवचन में क्या समझा कि यहाँ पे सब सारी जो छोटी ई है उसको हमने बड़ी ई में परिवर्तित यानी किया है और उसे बदला है। मतलब जो यहाँ पे छोटी ई थी हमने उसे यहाँ पे बड़ी ई बनाया है। अब बच्चों हमें नेक्स्ट क्वेश्चन करना है। नीचे दिए गए शब्दों में से पुल्लिंग व स्त्रीलिंग शब्द छांट कर लिखे। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि लिंग क्या होता है। लिंग का अर्थ होता है जो शब्द हमें स्त्री जाति एवं पुरुष जाति का बोध कराए या हमें बताए कि ये स्त्री है या पुरुष है, जो हमें बताए हमें उसे पता चले, उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? लिंग कहते हैं। बच्चों लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। जो शब्द हमें स्त्री जाति का बोध कराए यानी हमें बताए कि ये चीज़ स्त्रीलिंग है तो वो स्त्रीलिंग होता है, यानी जो चीज़ स्त्री का बोध कराए हमें। उसी तरीके से जो शब्द हमें पुरुष जाति का बोध कराए, मतलब जो कितनी जो मतलब पुरुष होने का हमें बताए वो शब्द, हमें पता चले उनके पढ़ने से या देखने से कि वो शब्द पुरुष जाति के हैं, उन्हें हमें पता चल जाए। जो शब्द हमें पुरुष जाति का बोध कराए उसे हम पुल्लिंग कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पे ये शब्द दिए गए हैं, इन्हें हमें बताना है कि वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। तो बच्चों मिट्टी, तो मिट्टी स्त्रीलिंग है, इसमें ई आ रही है तो ये स्त्रीलिंग है। उंगली, तो बच्चों उंगली, तो उंगली ये भी क्या है? स्त्रीलिंग है। हीरा, तो हीरा, तो बच्चों ये पुल्लिंग है। हम ऐसे बोल के भी इसे समझ सकते हैं, जैसे कि हीरा अच्छा है तो वो क्या हो गई? पुल्लिंग हो गई। मिट्टी उपजाऊ है, इसमें ई आ रही है और ऐसे भी लगा के देख सकते हैं कि जैसे मिट्टी अच्छी है तो वो क्या आ गई? स्त्री का बोध करा रहा है, करा रहे हैं ये शब्द, और ये पुल्लिंग का बोध करा रहा है तो ये पुल्लिंग होगा और ये दोनों स्त्रीलिंग होगी। उसी तरीके से बच्चों बालक, बालक तो बालक क्या होगा? पुल्लिंग होगा, क्योंकि हमें लड़के का बोध करा रहा है कि ये बालक है, ये पुरुष जाति का होने का बोध करा रहे हैं। अगर इसकी जगह बालिका होता तो हमें स्त्री जाति होने का बोध कराते वो शब्द, वो शब्द, तो हम उसे क्या लिख देते? स्त्रीलिंग लिखते। तो लेकिन ये क्या है? पुल्लिंग है। परीक्षा, तो बच्चों परीक्षा स्त्रीलिंग है, क्योंकि हम बोलते हैं ना परीक्षा हो गई, यानी कि परीक्षा देकर आ गए हम, तो वो क्या है? हमें स्त्री जाति होने का बोध करा रहा है ये शब्द, तो ये क्या है? स्त्रीलिंग है। उसी तरीके से बच्चों दूध, तो बच्चों दूध है पुल्लिंग, जैसे कि हम बोलते हैं दूध लेकर आ गया, तो मैं आ चुका हूँ दूध लेके, तो मतलब वो पुरुष जाति का बोध करा रहा है तो वो उसी तरीके से देखो बच्चों, हम ऐसे भी बोल सकते हैं जैसे दूध फट गया तो वो पुरुष जाति का बोध करा रहा है। और हम दूसरी तरीके से भी जैसे बोल के देख सकते हैं वाक्य बनाकर कि दूध अच्छी है तो वो शब्द नहीं बन पा रहा पा रहा। तो हम बोलेंगे दूध अच्छा है तो वो वाक्य बन गया। तो बच्चों, हमने क्या देखा कि हमें ये जो शब्द स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं वो स्त्रीलिंग होंगे और जिससे हमें पता चलता है कि ये पुरुष जाति के हैं या पुरुष जाति के बोध कराने वाले शब्दों को पुल्लिंग कहते हैं। तो बच्चों, आज हमने कविता पढ़ी कि hum bhaarat ke bharat हैं और उसी और हमने इसके क्वेश्चन आंसर किए हैं। तो बच्चों, अगली अगले क्लास में मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। मैं sunita bairwa, thank you so much.